शरीर के रंग को गोरा करने का एक बहुत ही कमाल का हैक आपके साथ आज मैं शेयर कर रही हूँ, जो कि हमारे रंग को निखारने में मदद करेगा, स्किन को दूध जैसा गोरा और सुंदर भी बनाएगा। चलिए देखते हैं कि इसके लिए हमें क्या चाहिए। सबसे पहले मैंने यहाँ पर इस्तेमाल करा है इनो पाउडर का। इनो जो होता है ना, हमारे स्किन पर जमे हुए मैल और गंदगी को निकालने में मदद करता है और बहुत ही अच्छे से डेड स्किन सेल्स की लेयर को रिमूव करता है। हम सबसे पहले यहाँ पर इस्तेमाल करने वाले हैं एक इनो का पाउच और थोड़ा सा ताजा दही। दही हमारी स्किन को लंबे समय तक मॉइस्चराइज रखता है, टैनिंग को रिमूव करने का भी काम करता है और हमारी स्किन इसके इस्तेमाल से लंबे समय तक मॉइस्चराइज भी रहती है, हाइड्रेटेड रहती है। <clears throat> और वैसे भी इनो थोड़ा सा स्ट्रांग होता है हमारे स्किन के लिए, तो दही जो है ना हमारी स्किन को रेड नहीं होने देगा, इरिटेट नहीं होने देगा हमारी स्किन को, और जरा सी भी रेडनेस नहीं आएगी, स्किन इरिटेशन को खत्म करेगा दही। तो इन दोनों चीजों को मिक्स कर कर आज एक कमाल का हम बॉडी पैक घर पर ही बनाना सीखेंगे, जिसे आपको पूरे अपने हाथों पर और पैरों पर अच्छी तरीके से अप्लाई करना है। सबसे पहले मैं इसमें डालने वाली हूँ थोड़ा सा इनो पाउडर। पूरा एक इनो का मैं इसमें पाउच यूज कर रही हूँ। फ्रेश इनो का पाउच यूज करें, क्योंकि इनो ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आने के बाद ऑक्सीडाइज हो जाता है और अपनी एफिशिएंसी खो देता है। इसीलिए मैंने आपको कहा है फ्रेश इनो का पाउच यूज करने के लिए। इसका एक पाउच मात्र चार या पांच रुपए का आता है। आपको इनो का पूरा एक पाउच यूज करना है। इसमें हम डालने वाले हैं दही। दही में होती है खटाई और खटाई होने की वजह से ये इनो के साथ रिएक्ट करना शुरू करेगा और इसमें बबल्स भी आना शुरू हो जाएंगे। जैसे कि मैंने आपको बताया इनो थोड़ा ज्यादा स्ट्रांग है, तो इसे हम <clears throat> थोड़ा सा और मॉइस्चराइजिंग बनाने के लिए थोड़ा सा नारियल का तेल भी डालने वाले हैं। कोकोनट ऑयल मल्टीपर्पज ऑयल होता है, इसे आप अपने बालों के लिए भी यूज कर सकते हैं, स्किन के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही कमाल का हेयर ऑयल है ये। तो इनो में नारियल का तेल डालने के बाद अब मैंने इसमें दही भी डाल दिया है। ये देखिए, जैसे ही मैंने इसमें दही डाला है इसमें रिएक्शन होना शुरू हो गया है। इनो ने दही की खटाई के साथ रिएक्ट किया है और ये थोड़ा सा झाग वाला बनकर रेडी हो गया है। इस बॉडी पैक को आपको अप्लाई करना है अपने पूरे हाथों की लंबाई पर, पैरों पर अप्लाई करें। इसे आप अपने डार्क एल्बो और डार्क नी पर भी अप्लाई कर सकते हैं और इसे लगाकर आपको थोड़ी देर मसाज करनी है ताकि इससे थोड़ी सी आपकी स्क्रबिंग हो जाए। इनो थोड़ा सा दानेदार होता है, दरदरा होता है, ये हमारे स्किन को अच्छी तरीके से एक्सफोलिएट करेगा, डेड स्किन सेल्स की लेयर को रिमूव करने में हेल्प करेगा। इस रेमेडी को बनाना बहुत ही आसान है और इसके रिजल्ट आपको पहली बार के इस्तेमाल करने में ही देखने को मिलेंगे। इंस्टेंटली आपको अपने स्किन में ग्लो देखने को मिलेगा, ब्राइटनिंग रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो मैंने इसे अपने हैंड्स पर अप्लाई करा है, हाथों पर बहुत ज्यादा टैनिंग थी इसीलिए, और इससे मैं सबसे पहले स्क्रबिंग कर रही हूँ। स्क्रबिंग करने के बाद आपको इसको एक पैक की तरह लगाकर छोड़ देना है।